ओ बेटा जी, ओ बेटा जी।
तो ये है हमारा LECTURE 241 और हम कर रहे थे आपका Civics में चैप्टर Democratic Rights. सो, हम कर रहे थे Civics का आपका लास्ट चैप्टर Democratic Rights. ये है आपके Civics NCERT के अंदर Chapter 5 और हम थे पेज 77 आपकी न्यू NCERT के हिसाब से Civics की नई NCERT text book page 77। So rights in a democracy. So topic का नाम है हमारे पास राइट्स क्या है। सो, आज हम पढ़ेंगे उन राइट्स के बारे में। हमने अभी तक तीन एग्जाम्पल्स पढ़े इस चैप्टर के अंदर। सो, हर एग्जाम्पल के अंदर हम विक्टिम्स के बारे में सोचें। विक्टिम्स मतलब जिनके साथ ये ये सारी चीजें हुई। The prisoners in Guantanamo Bay. So जो ग्वांटानामो बे का किस्सा था उसमें प्रिजनर्स थे विक्टिम्स। सऊदी अरेबिया में विक्टिम्स हैं औरतें, वुमन, और कोसोवो में अल्बेनियंस हैं विक्टिम्स, ठीक है, जिनके साथ ये गलत चीज हो रही है वो विक्टिम्स। सो, अगर आप उनकी पोजीशन पे होते आप क्या चाहते, मतलब सपोज आप हो इनकी जगह पे, आप क्या चाहते? अगर आप कर पाते तो आप क्या करते ताकि आप इंश्योर कर पाओ कि ये ऐसी चीजें किसी और के साथ ना होएं। तो आप चाहते हैं कि कम से कम एक ऐसा सिस्टम हो जहाँ सिक्योरिटी हो, डिग्निटी हो और सही हो, मतलब फेयर प्ले, मतलब सब चीज एक हक के साथ, एक जस्टिस के साथ हो। आप चाहते फॉर एग्जाम्पल that कोई भी अरेस्ट ना हो without proper reason and information, मतलब no arrest without proper reason and information. अगर किसी को अरेस्ट किया जा रहा है तो उसको फेयर चांस मिले खुद को डिफेंड करने का। आप एग्री करोगे कि आ, ये जो अश्योरेंस है ये हर चीज में लागू नहीं होता। किसी को रीजनेबल होना पड़ता है जब आप एक्सपेक्ट करते हो और डिमांड करते हो सबसे, क्योंकि for one has to grant the, क्योंकि ऐसा आपके लिए नहीं, ये अगर रूल बनेगा तो सबके लिए बनेगा। पर आप इंसिस्ट करोगे कि जो अश्योरेंस है, मतलब अगर सामने वाला आपको अश्योर कर रहा है कि भाई आपके साथ बुरा नहीं होगा, तो वो पेपर पे होना चाहिए, क्योंकि बोली हुई बातों का तो कोई वजूद नहीं होता। That there is someone to enforce these assurances that those who violate these are punished, मतलब जो ये जो कानून है उसको तोड़ेंगे उन्हें पनिश किया जाएगा। In other words, you might want a system where at least a minimum is guaranteed to everyone, powerful or weak, rich or poor, majority or minority. आप चाहोगे कि एक सिस्टम बने जो कम से कम, कम से कम, अ, सब पे लागू हो, पावरफुल या वीक, रिच या poor, majority minority. This is spirit behind thinking about rights. तो यही है राइट्स के बारे में सोचना, हकों के बारे में सोचना। आपकी राइट्स के बारे में सोच यही है, मतलब जब आप चाहते हो कम से कम इतना तो मिलना चाहिए। मतलब अगर भाई आप किसी स्कूल में एडमिशन ले रहे हो तो आप सोचोगे कम से कम वहाँ लोग अच्छे हों, इतना आप सोचो, ये आपका हक है, ये सोचना राइट है। इतनी मिनिमम राइट तो आप मांग ही सकते हो कि लोग कम से कम वहाँ अच्छे हों, वहाँ के बच्चे भेदभाव ना करते हों कि दूसरे स्कूल से आया कैसा होगा। तो ये आपका हक है, राइट है, तो मिनिमम आप इतना तो मांग ही सकते हो, इतना सोच ही सकते हो। सो, जो हम मिनिमम चीज मांग सकते हैं किसी, अ, कहीं से, सो that, those are rights, और वो आपका अधिकार है सच में, मतलब इतना तो मिलना ही चाहिए अगर आप इंसान हैं तो। So what are rights exactly? Rights हैं क्या, हक हैं क्या, अधिकार हैं क्या? Rights are claims of a person over other fellow beings, over the society and over the government. मतलब ये आपका एक क्लेम है, ये आपका एक मतलब आप एक चीज क्लेम करते हो किसी पर्सन के ऊपर, ऑफ अ पर्सन, मतलब, uh, over other fellow, uh, rights are claims of a person over other fellow being, मतलब इतना तो आप सामने वाले से हक, अधिकार रखते हो, सोसाइटी से अधिकार रखते हो, गवर्नमेंट से अधिकार, तो कुछ अधिकार जो आप दूसरों से और सोसाइटी से, गवर्नमेंट से रखते हो, उसे कहते हैं राइट्स। सो राइट्स क्या है? क्लेम्स हैं जो आप बाकी लोगों से रखते हो, बाकी, अ, सोसाइटी से और गवर्नमेंट से रखते हो। So all of us, page number 77 है, हम जाते हैं पेज 88, 78 पे। So all of us want to live happily, हम सब खुश रहना चाहते हैं डर के बिना। हम कोई डर नहीं चाहते हैं लाइफ में कि डर डर के जिए, वैसा अच्छा नहीं लगता है, ऐसा जीना हमें अच्छा नहीं लगता है। Without being subjected to degraded treatment, कोई आपसे बुरा सलूक करे वैसा जीवन भी किसी को पसंद नहीं है। For this we, uh, we expect others to behave in such a way that does not harm us or hurt us. So इसीलिए हम दूसरों से एक्सपेक्ट करते हैं कि हमारे साथ ऐसा बिहेवियर हो सामने वाले का जिससे हमको नुकसान ना पहुंचे, ना हमें कोई चोट पहुंचे। Equally our action should not also harm और हर्ट अदर्स। तो सेम हमारे साथ भी लागू होता है, हम जो भी करते हैं सामने वाले को वो चीज़ परेशान नहीं करनी चाहिए। So a right is possible when you make a claim that is equally possible for others. So हक या राइट तभी पॉसिबल है जब आप अपने लिए, मतलब आप भी दूसरों पे क्लेम रखते हो और सामने वाला भी आप पे वही क्लेम रखेगा, भाई उसको भी आपसे इज्जत चाहिए।
You can not have a right that harms और हर्ट अदर। आपको अगर कोई कानून ऐसा नहीं है जो बोलेगा सामने वाले को मार दो या सामने वाले को परेशान करो। You can not have a right to play a game in such that it breaks the neighbour's window. देखो आपको खेलने का अधिकार है, राइट है आपको खेलने का, बट आपको ये राइट नहीं है कि आप खेलते खेलते अपने नेबर की विंडो तोड़ दो। So that is not a right. Serbs in Yugoslavia could not have claimed the whole country for themselves. The claims we make should be reasonable. अब जैसे यूगोस्लाविया के सर्ब्स थे, वो क्या क्लेम कर रहे थे, पूरा देश उनको चाहिए था, अल्बेनियन नहीं चाहिए था, तो वो गलत है, वैसे क्लेम नहीं कर सकते हैं हम, दूसरों का सोचना पड़ता है। They should be such that can be made available to others in an equal measure. वो लोग एक इक्वल मेजरमेंट में या कुछ परसेंट में क्लेम कर सकते थे, भाई इतने पार्ट पे हम लोग रहेंगे, सर्ब्स रहेंगे, इतने पे अल्बेनियंस रहें, पर ऐसा ना सोच के वो लोग अल्बेनियंस को परेशान करते रहे। They should be such that can be made available to others in an equal measure. Thus a right comes with an obligation to respect other rights. So जब भी राइट्स के बारे में बात करी जाती है तो एक ऑब्लिगेशन होता है कि आप दूसरे, दूसरों के हकों को भी ओब्लाइज करोगे, दूसरों के हकों को भी आप उतना ही सम्मान करोगे। Just because we claim something it does not become our right. Suppose आप कुछ चाह रहे हो कि ये ऐसा हो, तो आपके चाहने से वो चीज़ राइट नहीं बन जाएगी। It has to be recognise by the society we live in. उसको हमारी सोसाइटी को मोहर लगानी पड़ेगी, जहाँ जिस समाज में आप रह रहे हो समाज भी बोलेगा तो ही वो आपकी राइट बनेगी। Rights acquire meaning only in society. So ये जो राइट्स है, ये जो हक है, ये अधिकार है, ये समाज के लिए ही होते हैं। Every societies make certain rules to regulate our conduct. तो हर समाज, हर सोसाइटी में कुछ रूल्स होते हैं कि जो आपके कंडक्ट, uh, जो आपके uh, जो आपका बिहेवियर है उसे रेगुलेट करती है। They tell us what is right, what is wrong. So ये रूल्स जो होते हैं आपको बताते हैं सही और गलत के बीच में फर्क। सो सोसाइटी द्वारा जो रिकॉग्नाइज किया जाता है कि भाई वो सही में आपका अधिकार है, वही आपके अधिकार होते हैं। मतलब समाज आ, समाज को सही लगता है सो वही अधिकार होते हैं। सो, इसलिए जो राइट्स हैं वो टाइम टू टाइम बदलते हैं, सोसाइटी टू सोसाइटी बदलते हैं। अगर आप 200 साल पहले की बात करो, अगर उस टाइम कोई बोलता कि औरतों को हक, हक है वोटिंग का, तो तब ये स्ट्रेंज लगता। मतलब 200 साल बाद पहले ये बात करते औरतों के वोटिंग के अधिकार की, तो वो तब थोड़ा सा स्ट्रेंज लगता।
Uh, पर uh, अब आज ये बात, ये मतलब जनरल राइट है, राइट टू वोट सबके लिए है हमारे देश में। पर यही चीज़ आप अभी भी जाके सऊदी अरब में जाके बोलो कि औरतों को वोटिंग का अधिकार होना चाहिए, सो वो स्ट्रेंज लगेगा, मतलब वहाँ पे उनको स्ट्रेंज लगेगा, पर ये आपके लिए स्ट्रेंज नहीं है। This is not a strange thing for you, क्योंकि आप इंडिया में रह रहे हैं, यहाँ औरतों को वोट करना एक समान अधिकार है, एक, एक कॉमन राइट है। When the socially recognized claims are written into law, they uh, acquire real force. So जो uh, मतलब सोशली जो समाज जब रिकॉग्नाइज करता है कुछ क्लेम्स, वो लॉ बन जाते हैं। सो, तब ऑब्वियसली मतलब सबको ये फॉलो करना ही पड़ता है। मतलब कोई अगर कानून बन जाता है, समाज कोई चीज़ बोलता है और वो कानून बनता है, तो उसे फॉलो करना ही पड़ता है। Otherwise they remain merely as natural और मोरल राइट्स। अगर कोई आप उसको लॉ नहीं बनाओगे, आप उसको कानून के दायरे में नहीं लाओगे, तो वो सिंपली राइट्स बनेगी, भाई आप फॉलो करो तो अच्छा वैसा। The prisoners in Guantanamo Bay had a moral claim not to be tortured or humiliated, but they could not go to anyone to enforce this claim. So एक सीधा सीधा जो ग्वांटानामो बे के प्रिजनर्स के साथ जो इतना गड़ा गलत सुलूक हो रहा था, सो वो खाली बोल सकते थे मत करो, पर क्योंकि कानून ही नहीं था, कुछ था ही नहीं वहाँ, कोई सुने सुना ही नहीं जा रहा था, तो क्लेम नहीं कर सकते थे। When law recognize some claims, they become enforceable. So जब कानून कानून मोहर लगाता है किसी चीज़ के ऊपर, कानून बोलता है कि भाई ये चीज़ फॉलो करनी है, तो वो राइट होता है। We can then demand their application, तब ही उसका यूज बनता है। ठीक है, लॉ अगर लॉ उसको सपोर्ट करता है तो ही उसको एप्लीकेशन मतलब कर सकते हो, आप उसको यूज कर सकते हो। When fellow citizens और governments do not respect this, we call it violation और infringement of our rights. So जब आपके जो फेलो सिटीजन्स हैं, जो आपके सिटीजन्स हैं या आपकी गवर्नमेंट है, जब वो राइट्स को रिस्पेक्ट ना करे तो हम उसे कहेंगे वायलेशन और इन्फ्रिंजमेंट ऑफ our rights. मतलब जो सरकार है वो आपकी राइट्स का रिस्पेक्ट ना करे या राइट्स का रिस्पेक्ट ना करे तो हम कहते हैं वो राइट्स को इन्फ्रिंज कर रहे हैं, वो राइट्स के मतलब वायलेट कर रहे हैं, राइट्स को तोड़ रहे हैं। In such circumstances citizens can approach courts to protect their rights. तो हम क्या कर सकते हैं, जब आपको फील होता है कि राइट्स का राइट्स को फॉलो नहीं किया दे, जाने नहीं दिया जा रहा, जैसे कि हमारा है राइट टू फ्रीडम, ठीक है, राइट हमारा राइट टू फ्रीडम है, राइट टू रिलीजन है, सपोज कि राइट अगेंस्ट एक्सप्लॉयटेशन भी है, मतलब सपोज कि किसी कोई कोई लो कास्ट का है, मतलब कम कास्ट से आता है, उसने स्कूल में एडमिशन लिया, अब उसके साथ स्कूल वाले भेदभाव कर रहे हैं, जो उस क्लास के बच्चे हैं उससे भेदभाव किया जा रहा है, प्रिंसिपल से कंप्लेन की उसने, प्रिंसिपल भी कुछ नहीं कर पा रहा है, तो अगर वो पुलिस के पास जा रहा है कि मेरा इस तरह से शोष, मेरे को ऐसे मतलब मेरे को परेशान किया जा रहा है मेरी कास्ट की वजह से। सो राइट अगेंस्ट डिस्क्रिमिनेशन भी है, हमारा ये भी अधिकार है कि हमारे साथ कोई भेदभाव ना हो। सो प्रिंसिपल को अरेस्ट किया जा सकता है ऐसे केस में और उन बच्चों के खिलाफ कुछ एक्शन लिया जा सकता है। सो, uh, आप अगर आपका ये ये बेसिक चीज़ें हैं, अगर ये बेसिक राइट्स आपको नहीं मिल रही हैं, आप कोर्ट को अप्रोच कर सकते हो। So so if we want to call any claim a right, it has to have these three qualities. तो अगर आप कोई तीन uh, कोई राइट को क्लेम करना चाहते हो तो तीन क्वालिटीज हैं। Rights are reasonable claims of persons recognized by society and sanction by law. So rights क्या है? रीजनेबल क्लेम्स हैं, मतलब सही में क्लेम है। मतलब आप कह रहे हो कि भाई मैं मैं, मैं चाहता हूँ मुझे किसी को मारने का अधिकार मिले, तो वो गलत क्लेम है, तो सोसाइटी आपको वो अप्रूव नहीं करेगी। So rights are reasonable claims of persons. So कौन इसको रिकॉग्नाइज करता है? सोसाइटी, समाज रिकॉग्नाइज करता है। और सैंक्शन कौन करता है, उसको मुहर कौन लगाता है? लॉ। सो राइट्स क्या है? राइट्स अगर कोई पूछे राइट्स की डेफिनेशन क्या है, सो आप बोल सकते हो राइट्स आर रीजनेबल क्लेम्स, मतलब सही क्लेम, ऐसे नहीं गलत नहीं, सही claim, reasonable claims of persons recognized by society and sanction by law. ठीक है। अच्छा, why do we need rights in a democracy? आपको चाहिए क्यों राइट्स, क्यों चाहिए आपको? So rights are necessary for the very sustenance of a democracy. अगर आप चाहते हो डेमोक्रेसी बनी रहे, डेमोक्रेसी का जो हम कहते हैं डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट या डेमोक्रेसी बनी रहे, उसके लिए राइट्स बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं। In a democracy every citizen has to have the right to vote and the right to be elected to government. So democracy में हर सिटीजन को, डेमोक्रेसी में हर सिटीजन को राइट टू वोट है और right to be elected to government, मतलब आपको वोटिंग का राइट भी है और आप खुद गवर्नमेंट का हिस्सा भी बन सकते हो। For democratic elections to take place, it is necessary that citizens should have the right to express their opinion, form political parties and take part in political activities. So अगर आप चाहते हो कि डेमोक्रेटिक इलेक्शंस हो, ठीक है, for democratic elections to take place, अगर आप चाहते हो डेमोक्रेटिक इलेक्शंस हो, it is necessary that citizens should have the right to express their opinion. So ये ज़रूरी है जो सिटीजन्स हैं उनको वो अपना ओपिनियन एक्सप्रेस कर पाएँ, वो अपनी बात रख पाएँ, वो पॉलिटिकल पार्टीज बना पाएँ और वो पॉलिटिकल एक्टिविटीज में भी हिस्सा ले पाएँ। So it is necessary that citizens should have the right to express their opinion, form political parties and take part in political activities.
जो राइट्स हैं, जो हमारे हक हैं, अधिकार हैं, also perform a very special role in democracy. इनका भी एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल है डेमोक्रेसी के अंदर। Rights protect minorities from the operation of majority. जो राइट्स हैं, जो अधिकार हैं, वो माइनॉरिटीज को प्रोटेक्ट करते हैं मेजोरिटी के जुल्मों सितम से। जो मेजोरिटी है, मेजोरिटी जो भी मेजोरिटी कास्ट है, मेजोरिटी रिलीजन है या कोई मेजोरिटी कम्युनिटी है, अगर वो माइनॉरिटी को परेशान कर रही है, राइट उसे प्रोटेक्ट करते हैं। They ensure that the majority can not do whatever it likes. तो इंश्योर करते हैं कि भाई, they ensure that the majority can not do whatever it likes. Ensure करते हैं कि, मेजोरिटी uh, वो ना करे जो उनको पसंद हो, मतलब मेजोरिटी थोड़ा सा कंट्रोल रखे, वो हर चीज़ ना करे जो उसे पसंद है। मतलब उनको पसंद है कि भाई हम माइनॉरिटी को एकदम कुचल दें, तो वो ना करे। Rights are guarantees which can be used when things go wrong. ये गारंटी है, राइट गारंटी है, जब आपको लग रहा है आपके साथ कुछ गलत हो रहा है, चीज़ें गलत हो रही हैं, तो राइट एक गारंटी आप यूज़ कर सकते हो आप, क्योंकि गारंटी है आपको एक कि आप कभी भी कुछ बुरा हो रहा है आप तुरंत उसे यूज़ करो। Things may go wrong when some citizens may wish to take away the rights of others. चीज़ें कब गलत होती हैं डेमोक्रेसी के अंदर, ये कभी भी चीज़ें कब गलत होती हैं, जब सामने वाला आपसे आपका हक छीनता है। ये तभी होता है जब मेजोरिटी होते हैं वो डोमिनेट करना चाहते हैं माइनॉरिटी को। सो गवर्नमेंट जो है वो प्रोटेक्ट करे सिटीजन की राइट को in each situation. So government को प्रोटेक्ट करना पड़ेगा, government should protect the citizens right in such a situation. But sometimes elected governments may not protect और even attack the rights of their own citizens. पर कई बार क्या होता है, उल्टा हो जाता है, जो गवर्नमेंट्स होती हैं, इलेक्टेड गवर्नमेंट्स होती हैं, वो प्रोटेक्ट नहीं करती हैं, उल्टा वही अटैक कर लेती हैं अपने ही सिटीजन्स की राइट्स को। So government, so that the government cannot violate them. That is why some rights need to be placed higher than the government. So rights को गवर्नमेंट से भी ऊपर रखना पड़ता है। जब अधिकारों की बात की जाए तो सरकार से भी ऊपर अधिकार होने चाहिए ताकि सरकार भी उसे भंग ना कर पाए, वायलेट ना कर पाए। In most democracies the basic rights of are written down in the constitution. इसीलिए डेमोक्रेसीज में जो राइट्स हैं कॉन्स्टिट्यूशन, संविधान में लिखी जाती है, सरकार का उससे लेना देना नहीं है, ठीक है, क्योंकि कई बारी कई देशों की सरकारें ही राइट्स को तोड़ती हैं, ठीक है। सो इसीलिए जो सरकार, मतलब जैसे अब कोई सर, किसी देश में, जैसे ये युगोस्लाविया का एग्जाम्पल ले लो, अब उसमें वो डेमोक्रेसी था, पर उन्होंने, उसने क्या किया, जो जीता उसने डेमोक्रेसी का भंग किया। उसने मतलब अपनी कास्ट को आगे करने के लिए, अपने एथनिक कल्चर को आगे करने के लिए दूसरे एल्बेनियंस को बहुत ज़्यादा परेशान किया। अब देखो ये सब तो हो रहा था डेमोक्रेसी के अंदर। अगर उनके देश में कानून जो था, राइट जो थी, वो उन लोगों से मतलब गवर्नमेंट से ऊपर होती, वो तो था तो गवर्नमेंट का हिस्सा ही ना, अगर गवर्नमेंट से ऊपर होती, कॉन्स्टिट्यूशन में लिखी गई होती, तो वो लोगों के साथ इतना बुरा नहीं कर पाता। क्योंकि कभी गवर्नमेंट में भी कोई ऐसे संकी लोग आ जाते हैं, ऐसे हिटलर टाइप लोग आ जाते हैं जो लोगों का जीना हराम कर देते हैं। सो, इसलिए राइट्स जो हैं वो कॉन्स्टिट्यूशन में होनी चाहिए, वो गवर्नमेंट से ऊपर होनी चाहिए, ठीक है। सो ये ज़रूरत है राइट्स की। पेज नंबर 79 पे, क्योंकि हमने पूरा Civics पढ़ा है इंडिया को समझ के, हमने इंडिया हमारे देश के ऊपर पूरा Civics समझा है। सो हम अभी पढ़ेंगे rights in the Indian constitution. हमारे भारतीय संविधान ने हमें कौन से अधिकार दिए हैं, कौन से हक दिए हैं, कौन से राइट्स दिए हैं। So in India like most of the democracies in the world, these rights are mentioned in the constitution. So India में जैसे और भी डेमोक्रेसीज हैं हमारे जैसे साउथ अफ्रीका वगैरह और भी डेमोक्रेसीज हैं, सो कुछ राइट्स हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में दी हुई हैं। Some rights which are fundamental to our rights, uh, life are given a special status. These are called fundamental rights. So in India, like most other democracies in the world, these rights are mentioned in the constitution. Some rights which are fundamental to our life are given a special status. They are called fundamental rights. Fundamental rights क्या हैं? जो वो राइट्स जो बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट होती हैं आपकी लाइफ के लिए और उसे कहते हैं fundamental rights. We have already read in chapter the preamble of our constitution. So preamble क्या है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन आगे पढ़ के आए। It talks about securing for all its talks for all its citizen equality, liberty, justice. So हमारे प्रियम्बल में क्लियर लिखा हुआ है कि हमारे सिटीजन्स को इक्वालिटी दी जाए, लिबर्टी दी जाए और जस्टिस दिया जाए। Fundamental rights put this promise into effect. So हमारा जो हक है, हमारे जो अधिकार हैं, वो इन चीज़ों को इफेक्ट में लाते हैं। So they are given an important basic feature of Indian constitution. So हमारे जो राइट्स हैं वो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का एक बहुत ही अहम हिस्सा है। So our constitution provides six fundamental rights. हमारे संविधान ने छह हक दिए हैं, हमें छह अधिकार दिए हैं। सो, हम एक एक करके देखेंगे ये छह अधिकार कौन से हैं। सो फंडामेंटल राइट्स, सबसे पहला है right to equality. This is the first right. हम हमें हम संविधान के आगे सबके हम इक्वल हैं, ठीक है। राइट टू फ्रीडम, हमें आज़ादी का हक है।
राइट अगेंस्ट एक्सप्लॉयटेशन, हमारे, हमारा कोई दुरुपयोग ना करे, भेदभाव ना करे। Right to freedom of religion, कोई भी धर्म अपना सकते हैं, हक है हमारा। अगर आप कोई बुद्धिस्ट या कोई भी धर्म अपनाना चाहते हैं, आप अपना धर्म छोड़ना चाहते हैं या आप एक से ज़्यादा धर्म निभाना चाहते हैं, this is totally up to you, क्योंकि फंडामेंटल राइट्स ने आपको right to freedom of religion भी दिया है, आप कोई भी धर्म अपना सकते हो। कल्चरल एंड एजुकेशनल राइट्स, आपको अपना कल्चर फॉलो करने की भी राइट है, आपका जो कल्चर है, आपके कास्ट का, रिलीजन का कल्चर है, आप फॉलो कर सकते हो। एजुकेशनल राइट है, आपको शिक्षा का अधिकार है। अगर आप लड़की हैं, आपको कम पढ़ाया जा रहा है या आपको आपके पसंद का कोर्स नहीं करने दिया जा रहा क्योंकि आप लड़की हो, सो वो हमारी राइट्स के खिलाफ है, ये आपका हक है, आपको एजुकेशनल राइट भी है। राइट टू कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज, अगर आपके साथ इन, इन पांचों राइट्स में से कोई राइट नहीं मिल रही है तो आप जो है, आप, आप सामने वाले पे या कॉन्स्टिट्यूशन, गवर्नमेंट पे आप मतलब क्लेम, उनके खिलाफ आप केस कर सकते हो। सो, अगर इनमें कुछ प्रॉब्लम है तो आप राइट टू कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज भी है आपके पास, ठीक है। सो ये छह अधिकार दिए हैं हमारे संविधान ने, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन ने हमको, ठीक है। ये छह राइट्स आपको लिखनी है, आप लाइन वाइज लिख लेना या आपको ऐसे लिखनी है, this is up to you. ऐसे बना के लिखना है ऐसे लिखो, लाइन में लिखना है लाइन में लिखो। सो, uh, page number 79 पे ही the constitution says that the government shall not, uh, shall not deny to any person in India equality before the law और the equal protection of the laws. So constitution क्या बोलता है, संविधान क्या बोलता है? संविधान बोलता है कि जो सरकार है वो किसी भी, अ, पर्सन को, इंडिया के किसी भी इंसान को, अ, इक्वालिटी डिनाई नहीं कर सकती। भाई, अ, संविधान के आगे, कॉन्स्टिट्यूशन के आगे सब इक्वल हैं। It means the laws apply in the same manner to all regardless of a person's status. This is called rule of law. So आप संविधान के सामने, कॉन्स्टिट्यूशन के आगे सेम है, आपका स्टेटस जो भी हो, आप गरीब हैं, अमीर हैं, हिंदू हैं, मुस्लिम हैं, कुछ भी हैं, आप, आप संविधान के सामने, आप आपके कानून, गवर्नमेंट के सामने, आपके कॉन्स्टिट्यूशन के सामने आप, आप कौन, आप सेम हैं, मतलब आप इक्वल हैं। सो रूल ऑफ लॉ क्या होता है? Rule of law is the foundation of any democracy. So rule of law क्या होता है फिर से? The constitution says that the government shall not deny to any person in India equality before the law. हमारा संविधान बोलता है कि सरकार जो है किसी भी इंसान को, अ, कानून के आगे अनइक्वल नहीं गिन सकती, मतलब उसको सबको इक्वल प्रोटेक्शन देनी है।
It means, इसका मतलब है laws apply in the same manner to all. कानून सबके लिए एक है, चाहे अमीर हो चाहे गरीब हो, ऐसे नहीं अमीर के लिए कानून अलग गरीब के लिए अलग, सबके लिए एक है, regardless of a person status. This is called rule of law. So rule of law क्या है? रूल ऑफ लॉ मतलब you are equal, you are equal before the law, मतलब, uh, in spite of your caste, religion, your status, ठीक है। So this is called rule of law. और रूल ऑफ लॉ ही किसी डेमोक्रेसी का फाउंडेशन है। It means that no person is above the law. इसका मतलब कोई आदमी लॉ के ऊपर नहीं है, कोई भी आदमी लॉ के ऊपर नहीं है। There can not be any distinction between a political leader, government official and an ordinary citizen. So, uh, कोई भी भेदभाव नहीं है, there can not be distinction, कोई भी भेदभाव नहीं है किसी पॉलिटिकल लीडर, गवर्नमेंट ऑफिशियल या ऑर्डिनरी सिटीजन के बीच में, कोई भी भेदभाव नहीं होना चाहिए। There can not be any distinction between political leader, government और मतलब ऐसे नहीं कोई लीडर है तो आप उसको बहुत सर पे चढ़ा दो या कोई गवर्नमेंट का ऑफिसर है उसको बिल्कुल पूजा करो और कोई ऑर्डिनरी सिटीजन है उसको बुरी, बुरी तरह से सुलूक करो, ऐसा नहीं। सबके साथ जो है कोई भेदभाव नहीं होना है, सबके लिए नियम कानून एक है। Every citizen from the Prime Minister to a small farmer in a remote village is subjected to the same laws. अब ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, देश के प्रधानमंत्री से लेके देश के छोटे से फार्मर तक सबके लिए कानून एक है, ठीक है, सबके लिए कानून है एक। No person can legally claim any special treatment or privilege just because he or she happens to be an important person. अगर आप बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट पर्सन हो, आप मतलब बहुत ज़्यादा अच्छी पोजीशन पे हो या बहुत ज़्यादा रिच परिवार से हो, तो आप ऐसा एक स्पेशल ट्रीटमेंट नहीं मांग सकते। For example, a few, few, a former prime minister of country faced a court case on charges of cheating. The court finally declared that he was not guilty, but as long as the case can, he had to go to the court, give evidence and file papers just like any other citizen. So एक हमारे ही कंट्री में एग्जाम्पल है, हमारे देश के किसी प्रधानमंत्री पे चीटिंग का आरोप लगा था, चार्ज लगा था। सो, क्योंकि प्रधानमंत्री था वो देश का, उस पे चीटिंग का आरोप लगा था, तो ऐसा नहीं कि उस पे आरोप लगा और वो फ्री हो गया। उसको एक आम आदमी की तरह जब भी, भी उसकी कोर्ट में उसका नंबर आता था, हियरिंग आती थी, उसको जाना पड़ता था आम आदमी की तरह, उसको वहाँ जाके सबूत पेश करने पड़ते थे जैसे कोई भी आम आदमी करता है, उसे फाइल पेपर्स जमा करने पड़ते थे और फिर वो फ्री हो गया अपने मतलब को, फिर उसका जो मुकद फैसला आया। सो मतलब ए, इस तरह से मतलब प्राइम मिनिस्टर के भी वही रूल है जो एक कॉमन मैन के लिए रूल है।
This basic position is further clarified in the Constitution by spelling out some implications of right to equality. The government shall not discriminate against any citizens on grounds only of religion, race, caste, sex or place of birth. बहुत क्लियरली राइट टू इक्वालिटी बहुत अच्छे से समझाया गया है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में, हमारे संविधान में। क्या समझाया गया है? The government shall not discriminate, government भेदभाव ना करे, अगेंस्ट एनी सिटीजन, किसी सिटीजन के खिलाफ भेदभाव ना करे, on grounds only of religion, धर्म के आधार पे, रेस, कास्ट, सेक्स और प्लेस ऑफ बर्थ के आधार पे गवर्नमेंट किसी के साथ भेदभाव ना करे। Every citizen shall have access to public places like shops, restaurants, hotels and cinema halls. Her citizen को, हर नागरिक को अधिकार है, वो को, कोई भी शॉप पे जा सकते हैं, कोई भी रेस्टोरेंट, कोई भी होटल, किसी भी सिनेमा हॉल में जा सकता है। Similarly, there shall be no restriction with regard to the use of wells, tanks, bathing ghats, roads, playgrounds, places of public resorts maintained by government or dedicated to the use of general public. So general public के लिए अगर सपोज कोई गार्डन वगैरह बनाया गया है या कोई रिजॉर्ट या कुछ भी बनाया गया है जो कि जनरल पब्लिक के लिए है, अगर वहाँ पे सारे अमीर घुसे और एक गरीब फैमिली घुसना चाहती है, अगर उसको वो वॉचमैन वहाँ रोकता है या उसके साथ बुरा व्यवहार करता है, सो वो वॉचमैन के खिलाफ केस दर्ज हो सकता है, क्योंकि वो एक पब्लिक एमेनिटी है, पब्लिक के लिए बनाई गई है और कोई चाहे गरीब फैमिली हो चाहे अमीर फैमिली हो, सबको पूरा पूरा अधिकार है। This might appear, appear very obvious but it was necessary. अच्छा, ये सारी चीज़ें बोलने में आसान लगती है, जब मैं कहती हूँ भेदभाव नहीं, ऐसा नहीं वैसा नहीं, आपको ये सब सुनने में बहुत आसान लगता है, but it was very necessary to incorporate these rights in the constitution of our country where the traditional caste system did not allow people from to access all public places. ये चीज़ सुनने में आसान लगती है कि पब्लिक की हर संपत्ति हर किसी की वारसागत है, पर जब ये चीज़ें हमारे देश में लागू करी गई बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आई, क्योंकि हमारे देश में कास्ट जातिवाद बहुत था, मतलब कास्ट के ऊपर बहुत था भाई, untouchables, S C, S T, O B C, इनके साथ भेदभाव बहुत ज़्यादा था, बहुत ज़्यादा भेदभाव था। जो डॉक्टर बी आर अंबेडकर जैसे लोग आगे आए, उन्होंने ये भेदभाव ख़त्म किया। सो, पर उन सब के बीच में ये कानून लाना कि हर कोई इक्वल है, बहुत बहुत ज़्यादा वो प्रॉब्लमेटिक था, मतलब, अ, बहुत ज़्यादा स्ट्रगल करना पड़ा तब जाके ये कानून लागू हुआ कि भाई, क्योंकि पहले यही होता था, अ, अ, जिन, अ, जिन कुओं से ब्राह्मण पानी लेते थे उन कुओं से, उन वेल्स से, आ, एक अनटचेबल पानी नहीं ले सकता था। जिन रास्तों से ब्राह्मण चलते थे उन, उन रास्तों से अनटचेबल नहीं चल सकता था, अनटचेबल को चप्पल नहीं पहनने देते। तो बहुत ऐसे भेदभाव वाले बहुत सारे किस्से हैं। सो बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट था इसे अपने कानून में बिठाना और इसे लागू करना। सो राइट टू इक्वालिटी एक बहुत ही इम्पोर्टेंट राइट है और बहुत अच्छे से एक्सप्लेन्ड है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में कि इक्वालिटी का मतलब complete equality, complete complete equality, ठीक है।
The same principle applies to public jobs. यही प्रिंसिपल जॉब्स के लिए भी लागू होता है। All citizens have equality of opportunity in matters relating to employment or appointment to any position in the government. So यही प्रिंसिपल है पब्लिक जॉब्स पे भी लागू करता है। सारे जो सिटीजन्स हैं उनको इक्वालिटी ऑफ अपॉर्चुनिटी है, मतलब जितने हर अगर जॉब के लिए आप अप्लाई कर रहे हो तो आपको भी बराबर मौका मिले, ये आपका हक है, ठीक है। So in matters relating to employment और appointment to any position in the government, suppose आपने कहीं अप्लाई किया है किसी गवर्नमेंट पोजीशन के लिए और सामने किसी और ने भी किया है, सो आप दोनों के लिए मौका बराबर होगा। ऐसे नहीं कि भाई आपके लिए कोई और मौका, उसके उसके लिए कोई और, उस, आपके लिए कोई और, मतलब आप में जो उनका क्राइटेरिया है अगर आप उस पर फिट बैठते हो तो ये मौका आपको मिलेगा। No citizen shall be discriminated against or made ineligible for employment on grounds mentioned above. So आपके साथ भेदभाव नहीं किया जाता। अगर नौकरी पे रखना है कोई आपके साथ भेदभाव नहीं कर सकता, आपकी कास्ट, आपकी रिलीजन, इन सबको लेके आपके साथ कोई भेदभाव नहीं कर सकता। Uh, you have read in chapter 4 that government of India has provided reservations for SC, ST and OBC. Various government have different schemes for giving. So इन सबसे पर मतलब हमारे सरकार ने कुछ स्पेशल का, कानून में कुछ स्पेशल प्रबंधन किए हुए हैं, कुछ स्पेशल चीजें करी हुई हैं, रिजर्वेशन दिए हुए हैं। Government of India has provided reservations for scheduled caste, scheduled tribes and OBCs, other backward classes. So इन तीनों के लिए सरकार ने स्पेशल रिजर्वेशंस दिए हैं, उनको कुछ सीट्स रिजर्व्ड हैं, उनके लिए ऑलरेडी उनके लिए नौकरियाँ पक्की हैं। एक्चुअली ये किया गया था इन लोगों के साथ भेदभाव ना हो, क्योंकि पहले बहुत ज़्यादा हालत बुरी थी, सच में बहुत बुरी थी। जब डॉक्टर अंबेडकर आए, वो खुद एक माहर कास्ट के थे, सो उन्होंने भी भेदभाव फेस किया था। उन्होंने ये रिजर्वेशन का कानून लाया ये भेदभाव को मिटाने के लिए, पर आज भी ये रिजर्वेशन का कानून है। भेदभाव जो है बहुत तरह से मिट चुका है, पर अभी भी कहीं आप बहुत छोटे गांव में, छोटे ज़िलों में, छोटे कस्बों में जाओगे, अभी भी ये इनइक्वालिटी है। पर अगर आप ऊपर ऊपर से देखो तो ये जो भेदभाव है ये मिट चुका है पूरी तरह से। आपको फील होगा, आप, आप जो फ्रेंड्स बनाते हो, आपको आप सरनेम पूछ के फ्रेंड नहीं बनाते हो, आप उसकी रिलीजन पूछ के फ्रेंड नहीं बनाते हो। फ्रेंडशिप क्योंकि आपके स्कूल में साथ में कोई पढ़ता है, आप करते हो, सो आपके दिमाग में अब वैसी ख़राब चीज़ें नहीं है। इसका मतलब क्या है कि राइट टू इक्वालिटी वाला कानून सक्सेसफुल है हमारे देश के अंदर। हम मतलब इवन स्कूल लेवल पे, कॉलेज लेवल पे, प्रोफेशनल लेवल पे फ्रेंडशिप करते हैं, हम कभी भी किसी की कास्ट या रिलीजन पूछ के नहीं करते। सो, uh, Even various governments have different schemes for giving preference to women, poor और physically handicapped in some kinds of jobs. हमारी सरकार ने स्कीम्स बनाई हुई हैं औरतों के लिए, गरीबों के लिए या फिजिकली हैंडीकेप लोगों के लिए in some kinds of jobs. मतलब uh, कोई अगर जॉब ढूँढने जा रहा है तो उसके लिए सरकार ने बहुत सारी स्कीमें बनाई हैं। So are this reservations against the right to equality? तो ये सारे रिजर्वेशंस क्या इक्वालिटी राइट के खिलाफ हैं? अब जैसे अभी इक्वालिटी की बात हो रही थी और अभी मैं आपको बता रही हूँ कि देखो कि इन सब के लिए तो रिजर्वेशन है भाई, S C S T O B C के लिए रिजर्वेशन है, औरतों के लिए रिजर्वेशन है, पुअर के लिए रिजर्वेशन है, फिजिकली हैंडीकैप लोगों के लिए रिजर्वेशन। तो आप सोचोगे कि इनके लिए तो मौके फिक्स हैं, ले ये तो बोल रही हैं कि राइट टू इक्वालिटी, तो कहाँ की राइट टू इक्वालिटी हुई? सो, uh, तो पर ये नहीं है, मतलब आप जो सोच रहे हो कि ये तो राइट टू इक्वालिटी के अगेंस्ट हुआ, एक्चुअली ये नहीं है। मतलब equality does not mean giving everyone the same no matter what they need. Equality means giving everyone an equal opportunity. Equality का मतलब क्या है? इक्वालिटी का मतलब है giving everyone an equal opportunity to achieve whatever one is capable of. मतलब इक्वालिटी है मौका देना, मौका देना हर उस इंसान को जिसका वो हकदार है। Sometimes it is necessary to give special treatment to someone in order to ensure equal opportunity. कई बार ये स्पेशल हक देने पड़ते हैं इन छोटी जात जो S C S T O B C, इन सबको स्पेशल हक देने पड़ते हैं ताकि उनको वो मौके मिलें। कई बार वो मौके लेना चाहते हैं पर उन्हें मौके दिए नहीं जाते, पर उनके लिए उनके पास रिजर्वेशन है, सो ये मौके उनको आराम से मिल जाते हैं। So, uh, Constitution says that reserve, the Constitution says that reservations of this kind are not a violation of right to equality. हमारे संविधान में लिखा हुआ है ये जो सारी रिजर्वेशंस हैं जो मिलती हैं गरीबों को, पुअर, पुअर को, वुमन को और S C S T O B C को, तो ये हमारी राइट टू इक्वालिटी का भंग नहीं है, वायलेशन नहीं है। The principle of non discrimination extends to social life as well. So ये जो भेदभाव ना हो किसी के साथ वो समाज पे भी लागू करता है। The constitution mentions one extreme form of social the and clearly directs the to put an end to it. So constitution में क्लियरली लिखा हुआ है कि कोई किसी के साथ सोशल बेसिस पे डिस्क्रिमिनेशन नहीं कर सकता और अनटचेबिलिटी की प्रैक्टिस नहीं फॉलो कर सकता, और गवर्नमेंट को क्लियर निर्देश हैं कि इसको बिल्कुल एंड करा जाए। The practice of untouchability has been forbidden in any form. So ये जो भेदभाव की प्रैक्टिस है, ये जो ये भेदभाव है, जो अनटचेबिलिटी है, छू अछूत की प्रैक्टिस है, ये हर तरह से बंद करी गई है। Untouchability here does not mean refusal to touch people belonging to certain caste.
सो अनटचेबिलिटी का मतलब ये नहीं है कि आप किसी और के कास्ट को टच नहीं कर सकते, वैसा नहीं। It refers to any belief. Untouchability का मतलब क्या वो समझो। Untouchability refers to any belief और social practice which looks down upon people on account of their birth with certain caste levels. Untouchability का मतलब होता है वो सोच या वो सामाजिक, वो सामाजिक प्रैक्टिस जो दूसरों को कम समझती है खुद से। मतलब जब आप अपने, आप सामने वाले को खुद से कम समझते हो, that is untouchability. क्यों कम समझते हो? क्योंकि वो किसी, उसके बर्थ के हिसाब से या उसके कास्ट के हिसाब से आप उसको कम समझते हो, उसे कहते हैं डिस्क्रिमिनेशन, भेदभाव। Such practice denies them interaction with others or access to public places as equal citizens. So जब आप किसी के साथ डिस्क्रिमिनेट करते हो, आप भेदभाव करते हो, तो इससे वो लोग दूसरों से इंटरेक्ट नहीं कर पाते, वो लोग पब्लिक प्लेसेस को यूज नहीं कर पाते, वो लोग आपकी तरह हर चीज़ का फायदा नहीं उठा पाते। So the constitution made untouchability a punishment, punishable offence. इसलिए कॉन्स्टिट्यूशन ने, हमारे संविधान ने अनटचेबिलिटी को, छुआछूत को, कास्ट के बेस पे अगर आप किसी के साथ भेदभाव कर रहे हो, उसकी जाति के बेस पे कि तू इस जात का है, तू इस जात का है, तो मैं तेरे से बात नहीं करूंगा, तो सीधा आप पहुंचोगे जेल। ठीक है, अगर आप किसी को, किसी की जाति पे कमेंट करते हो तो आप बिल्कुल, आप बिल्कुल अलर्ट हो जाओ, आप किसी भी टाइम पे जेल जा सकते हो। किसी की जाति पे कोई कमेंट नहीं करना चाहिए। जैसे आपकी जाति है वैसे किसी और की जाति है। जैसे आप किसी जाति में पैदा हुए हो, आपको नहीं पता था आप किसके घर में जन्म लेने वाले हो, सामने वाले को भी नहीं पता था, कुदरत ने उसको उस घर में जन्म दिया है। अब आप उसका, उसके साथ भेदभाव कर रहे हो, so that is a punishable offence, आप सीधा जेल में लैंड कर सकते हो। ठीक है, सो, uh, अभी हम यहाँ पे पेज नंबर 81 पे एक पैराग्राफ देखेंगे। हमारे देश में मैनी फॉर्म्स ऑफ अनटचेबिलिटी है, मैनी चलता था, मैनी फॉर्म्स ऑफ अनटचेबिलिटी मतलब, uh, कास्ट के हिसाब से भेदभाव, discrimination. In 1999, P. Sainath wrote a series of news report in The Hindu describing untouchability and caste system that was still practiced among against Dalits or persons belonging to scheduled caste. He traveled to various parts of the and found that in many places. अभी, अ, 1999 में, इन 1999 पी साईनाथ, पी साईनाथ करके एक रिपोर्टर है, उन रिपोर्टर ने बहुत न्यूज़ रिपोर्ट्स पब्लिश की थी। एक हिंदू, द हिंदू न्यूज़पेपर आता है, द हिंदू न्यूज़पेपर के अंदर उन्होंने रिपोर्ट पब्लिश की थी अनटचेबिलिटी और कास्ट डिस्क्रिमिनेशन के ऊपर। That was still being practiced against Dalits और persons belonging to scheduled caste. 1999 की बात है, मतलब बहुत ज़्यादा दूर की बात नहीं है। सो, मतलब, अ, जो हिंदू के हिसाब से अनटचेबिलिटी, कास्ट डिस्क्रिमिनेशन अभी भी प्रैक्टिस हो रहा था दलितों के खिलाफ या शेड्यूल कास्ट के लोगों के खिलाफ। 1999 बहुत पुरानी बात नहीं है, कुछ ही मतलब ऑब्वियसली कुछ, हाँ चलो दो डिकेड्स हो गए, but that is not a very, बहुत ही दूर वाली बात नहीं है। पी साईनाथ जो एक रिपोर्टर थे वो पूरा घूमे और उन्होंने देखा अभी भी हमारे देश में भेदभाव चल रहा है। He travel to various parts of the country and found that in many places. वो पूरे देश में घूमे और उन्होंने क्या देखा, उन्होंने देखा first, tea stalls kept two kind of cups, one for Dalits one for others. उन्होंने देखा जो चाय की रेड़ी वाले होते हैं, चाय वाले होते हैं, वो दो अलग अलग खांचों में कप्स रख रहे हैं। एक खांचों में कप रख रहे हैं दलितों के लिए और दो खां दूसरे खांचे में कप रख रहे हैं बाकियों के लिए। सो ये हुआ भेदभाव, ठीक है। Second, barber refuse to serve Dalit clients. जो बार्बर्स थे, जो नाई थे, वो दलितों के बाल काटने से मना कर रहे थे। Third, Dalit students were made to sit separately in the classroom और drink water from separate pitcher. So Dalit बच्चे थे, उनको क्लासरूम में अलग बिठाया जाता था और उन्हें पानी अलग जगह से पीने के लिए बोला जाता था। Dalit grooms were not allowed to ride a horse in the wedding procession. जो दलित दूल्हे थे उनको घोड़ी चढ़ने का अधिकार नहीं था। भाई आप दलित हो, आप घोड़ी नहीं चढ़ सकते अपनी शादी में। Dalits were not allowed to use common handpump और if they did the handpump was washed to purify it. दलितों को गांव के अंदर हैंडपम्प्स यूज करने की मनाही थी और बाय चांस किसी दलित ने टच कर दिया, उस हैंडपंप को प्यूरिफाई किया जाता था, धोया जाता था। सो, ये सब अनटचेबिलिटी के ही किस्से हैं जो कि 1999 में पी साईनाथ ने लिखे। उन, उन्होंने उस टाइम कंट्री ट्रैवल की और देखा ये सब चीज़ें तो अभी भी देश में चल रही हैं। All this fall under definition of untouchability. ये सारी चीज़ें अनटचेबिलिटी के अंदर है, ये भेदभाव है। सो, इस तरह से अनटचेबिलिटी अभी भी देश के अंदर एग्जिस्ट हो रही है। इवन मेरे को लगता है आप जब स्कूल में बैठते हो, अपने स्कूल में भी आप किसी में आप मैं भी नोटिस करती हूँ कई बार स्टूडेंट्स सामने वाले की कास्ट के हिसाब से उसका नाम अंदर ही अंदर बोलते हैं कि ये इस कास्ट का है, ठीक है। So that is a very wrong thing. आज का जो ये टाइम है, this is a time of 2020, this is the last day of 2020 in fact, मतलब हाँ, we are entering 2021 now. So 2021 में एंटर होके अगर आप ये सोच रखते हैं, this mentality is totally wrong. Being the youth of India, आप लोग टीन्स में हैं, you are the, आप फेस हो इंडिया का। जस्ट बी ओपन माइंडेड, ये छोटी सोचों में ना पड़े आप। ये डिस्क्रिमिनेशन, ये भेदभाव, अनटचेबिलिटी, इन सबसे ऊपर उठो। लाइफ में बहुत कुछ है अचीव करने को, ठीक है। So with this I am ending my today's lecture. Page 81, this is मतलब यहाँ मैं एंड करती हूँ। And you have to read each and everything properly up to this. And मैंने जो भी टिक कराया, you have to write each everything in the point form. So हमने आज पढ़ा था पेज नंबर 77 से, ठीक है। सो पेज नंबर 77 से पढ़ेंगे, 78, then 79, then 81 का ये पैराग्राफ, 80, 81। So this is me और IshikaMadam saying please write each and everything properly and WhatsApp me the entire thing after reading it. Thank you.